हेलो फ्रेंड्स, ExamPreparation में आपका स्वागत है। आपके लिए हम कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे और बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो और जो हम सब्जेक्ट लेके आए हैं आज वो है अर्थशास्त्र से है और आप संविदा वर्ग की वर्ग वन की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो देखना बिल्कुल भी मिस ना करें। तो स्टार्ट करते हैं। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई है? तो इसका आंसर है डी, कैबिनेट मिशन योजना। नेक्स्ट, संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो इसका आंसर है ए, प्रांतों की विधानसभा। नेक्स्ट, संविधान सभा की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर है बी, 9 दिसंबर 1946। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो इसका आंसर है सी, सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर है सी, राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे? तो इसका आंसर है A, B R Ambedkar. Next, संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो इसका आंसर है बी, बी एन राव। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो इसका आंसर है डी, जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट, संविधान सभा ने अंतिम रूप से संविधान को कब पारित कर दिया? तो इसका आंसर है सी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? तो ये तो आप सभी जानते हैं, 26 जनवरी 1950। भारत गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है डी, 26 जनवरी 1950। नेक्स्ट, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है इसका आंसर है सी, भारत में वंशानुक्रम, वंशानुगत शासक नहीं है। नेक्स्ट, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियाँ हैं? तो इसका तो इसका आंसर है ए, उन्नीस सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ सूचियाँ। ठीक है, अब ये अनुच्छेद बढ़ गए हैं, चार सौ दो के लगभग समथिंग हो गए हैं। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की संज्ञा दी गई है? तो इसका आंसर है सी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से याद कर लेना। संवैधानिक उपचारों का अधिकार। भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता इंग्लैंड से ली गई है? तो इसका आंसर है ए, संसदीय प्रणाली। नेक्स्ट, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियाँ हैं? तो इसका आंसर है सी, बारह। नेक्स्ट, भारत संघ में शामिल राज्यों तथा संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख भारतीय संविधान की किस अनुसूची में है? तो इसका आंसर है ए, प्रथम। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की तीसरी तीसरी अनुसूची का संबंध है? तो इसका आंसर है बी, शपथ एवं प्रतिज्ञान से। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राजभाषाओं का उल्लेख है? तो इसका आंसर है बी, आठवीं। दल बदल से संबंधित प्रावधान किस अनुसूची में रखे गए हैं? तो इसका आंसर है डी, दसवीं। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान की किस अनुसूची में रखे गए हैं? तो इसका आंसर है डी, ग्यारहवीं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये अंकित है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का एक संघ होगा? तो इसका आंसर है ए, अनुच्छेद एक। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति की बात कही गई है? तो इसका आंसर है डी, अनुच्छेद इक्यावन। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर जारी करता है? तो इसका आंसर है सी, अनुच्छेद 123। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर है डी, अनुच्छेद 315। नेक्स्ट, भारतीय संघ में किस राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार आ, किसे है? तो आंसर है बी, संसद। नेक्स्ट, वर्ष उन्नीस में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर है ए, न्यायमूर्ति फजल अली। नेक्स्ट, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया? तो इसका आंसर है सी, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। नेक्स्ट, भारतीय सॉरी, भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य था। तो इसका आंसर है डी, आंध्र प्रदेश। पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में शामिल किया गया? तो इसका आंसर है बी, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लाइक शेयर कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ बेल प्रेस करना भी ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।